हाई बच्चा गेंग, हावर यू और यू और यू और यूर फ्रेंड, यूर फिजिक्स कोच, यूर मोटिवेशनल कोच एंड यूर लाइफ कोच अनुराग त्यागी और आज मैं की वीडियो बना रहा हूं यहां पर और यह वीडियो बहुत ज़रूरी थी मेरे खाल से बना या फिर फिजिक्स का वेपर दुबारा होने वाला है, जब मुझे बहुत बच्चों ने मैसेज किये, उस वीडियो का लिंक भी भेजा, किस वर आप चेक करिये, क्या बात है, तो मैंने दिली, CBSC जो कुछ लोग हैं connection में, उनसे बात की, उनसे पूछा कि ऐसा कुछ है क्या फिर मैंने जिस दखबार की सूचना दी गई थी, दैनिक जागरण, उसके office में भी हाँ पर contact किया, local गाज़ेबाद में, तो उन्होंने भी मना किया कि ऐसी कोई सूचना नहीं है, और वो एक खबर पर publish हुई है, जिसमें पूछा गया है कि क्या paper leak हुआ है, क्या ऐसी अगर यह paper leak होता, तो इतने बच्चे रोते क्या, आप लोगोंने फिजिस के बाद, chemistry दे दिया, math दे दिया, biology दे दिया, सब कुछ दे दिया, लेकिन आपके अंदर से फिरिस का खौफ खतम नहीं हो अब तक, बताईए, जब last year 10th के paper leak हुए थे, तो सारे बच्चे खुश घुम रहे थे, हवा नोड रहे थे, बात भी नहीं करते थे किसी से, आपको याद अगर आपने उस साल 10th के exam दिये थे, आपके दोस्तों ने दिये होंगे, तो जब paper leak होता है ना, तो बच्चे चुप रहते हैं, बात नहीं करते, leak होने की, जब किसी को चोरी का माल मिलता है, तो वो उस बात को महले में गाता फिरता नहीं है, कि मैं मुझे चोरी का माल मिला वो चुप रहता है, वो चुप इसलिए रहता है, क्योंकि उसको पता है, अगर ये बात फैल गई, तो फिर ये चोरी का माल मोरी से निकलेगा, तो मेरी आप लोगों से request है, और उन YouTubers से भी, जो teachers हैं, YouTubers हैं, कि भाया हम YouTube पर इसलिए आए हैं, कि हम अपने बच्चों की help करें हम अपने बच्चों को सही सुचना दे, हम उनको पढ़ाएं, लिखाएं, उनको कामियाब बनाने में help करें, चैनल तो आज नहीं तो कल grow करेगा, अगर आप अच्छा काम करोगे, तो content अच्छा होगा तो channel grow करेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप अच्छा काम करोगे धीरे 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 लोग आपके साथ जुडेंगे, आज जो लोग आपसे नफरत करते हैं, या आपको like नहीं करते हैं, कल वो भी आपके साथ जुडेंगे, बट हाद जोड़कर request कर रहा हूं कि सभी लोग जितने भी YouTube पर यहां पर काम कर रहे हैं, मैं तो भी नया आया दो महीने ही हुए हैं मुझे इस पर काम करते हुए उनसे में रिक्वेस्ट है कि आपके हजारों में सब्सक्काइबर हैं आप लाखों में कमा रहे हो फिर भी आप इस तरह की सुचना हैं मत करिए पहली बात दूसरी बात कोरोना वाइरस की वज़े से अपने पेपर कैंसिल कर अभी हमें यह नहीं पता कि हम कब दुबारा इस लाइक हो पाएंगे कि हम भार निकल पाएं हम रेस्टोरेंट जा पाएं मौल्स में गूमें फिरें मजे करें और हम एक्जाम दे पाएं तो जो बच्चे सोच रहे हैं जो मेरे सब्सक्राइबर भी है मुझे बच्चे का मे इसमें बता हैं कि पेपर लेक हो गया और वो एक Danik Jarron की कुटिंग दिखा रहे हूं इसमें बच्चो, Danik Jarron से मेरे बात करी हमारे घर के सामनी ही Danik Jarron का office है सामनी जामे रहता हूं तो मेरे उनसे बात ही तो ऊनुनने पता ऐसी कोई ख़वर नहीं है मारे पास वो तो एक ख़बर छापी है हमने लखनव एडिशन में कि यसी रूमर्स उटो रही है ना कि यसा पेपर कोई लिख हुआ है यसा उनको पता नहीं है कुछ भी इसके लावा जब पेपर लिख हुआ था दो मार्च को तो उसी टाइम कुछ यह भी ख़बर आई थी यूटीव पर जब आप सच करते थे फिजिक्स पेपर 2020 तो उसमें उटोमेटिक आता था लीक्ट तो यह सबसे अच्छा है लीक्ट लिख दो आप जब आप कोई चीज लीक्ट करते हो तो वो बहुत वाइरल हो जाती है मैं एक न्यूज पढ़ रा हूँ यहां पर ND TV की वेब साइट से मैं ने लिया है और ND TV लिखता है आप लोगों के खिलाफ CBSC ने फायर कर दिये जो भी आपके सामने इस तरह की नीज फैलाएं आप पुलिस को रिपोर्ट करिये कि इस तरह की नीज आ रहे है या ये ये इट्यूबर इस तरह की नीज बोल रहा है तो आप उसके खिलाब बोलिए हमारा चैनल अनुरागतियाई क्लासिस कभी ये प्रोमिस करता है आपसे चाहे हमारा चैनल चले या ना चले चाहे हमारी वीडियो को आप देखो या ना देखो आपकी मर्जी है लेकिन हम कभी फेक नीज नहीं देंगे हमारा नीज हमेशा बिलकुल ऑथन्टिक होगा और मैं जब भी कोई बात कहता हूँ यूट्यूब पर तो मैं पहले आज पास सारे ओफिस हैं आपर सीबेस्टी का ओफिस पास में ही है और डैनिक जागरण सारे बिलकुल आज कल आप किसी दरी कॉंटर्ट कर सकते हो अब यह चीज़े बहुत दूर नहीं रह गई हैं आप एक फोन करो उठाते हैं द्यार वर्य रेस्पोंसिबल मोधी गवर्मेंट आने के बाद एक अच्छी बात हुई है सारे सरकारी ओफिस, मीडिया, प्रेस आपको रेस्पोंड करते हैं आप उनसे बात तो करो एक बार तो वो बोल रहें नहीं, इसी कोई ख़बर नहीं है हमारे पास हाँ, दैनिक जायरन ने ख़बर शापिया आज कि मध्यपरदेश में फिजिस का पेपर लीक हुआ है और वो बात पक्की है मध्यपरदेश बोर्ड जो है, हमारा MP बोर्ड वहाँ पर फिजिस का पेपर लीक हुआ है और वो बात पक्की हो गई है कि हाँ पेपर लीक हुआ है और उस पेपर को दुबारा करवाने की बात भी करी जा चुकी है लेकिन अभी मद्यपर्देश बोड ने कोई date fix नहीं करी because of coronavirus coronavirus के बाद ही वो paper दुवारा होगा तो youtubers आप मेरी बात ध्यान सुन लिजे कि कोई paper leak नहीं हुआ है सब अफवाएं हैं फिसका paper अगर leak होता तो सबसे बड़ी पैचान होती सब चुप हो जाते है इस तरह अब तुम रोज आ रहे हो सब सोचो इतना टाइम बीट गया है दो मार्च और आज बीस मार्च अठारा दिन हो गये paper हुए क्या दर्द कम हुआ दर्द भी बाकी है हमारे अंदर भी बाकी है अगर paper leak होता ना कुछ तो 20% को तो मिलता हो paper 20% तो कूते फिरते आप देखो किसी से पूछ लीजे सब के चेहरे उतुरे होए है किसी का अच्छा पेपर नहीं हुआ है तो essay YouTubers जो इस तरह की news फैला रहे हैं उनसे में request है कि इस तरह की news मत फैलाए IT Act के अधीन आप से कारवाई हो सकती है पता लगा आप आपका चैनल ही बंद हो जाए या आपको जेल में डाल दिये जाए क्योंकि अफ़ा पहलाना है क्राई में आगे अख़ार लिखता है The board has also said it has come to the notice that many anti-social elements anti-social elements कहा जा रहा है आपको देख लिजे that many anti-social elements are uploading fake message like providing CBSC question papers and asking candidates to make payment posting fake videos about leakage of CBSC question papers thus misleading student parents alert रही है हमारा paper कोई leak नहीं हुआ है कहीं कोई leak नहीं हुई है अगर leak होता तो अलगी बात होती इस तरह की अफ़ाई मत फैलाईए और आप बच्चे जो हो मेरे बच्चे प्यारे-प्यारे अरे 10th वालो अरे 12th वालो इस तरह की खबरों पर ध्यान मत दो कोई paper leak नहीं हुआ है इस तरह की news से बचिए और पढ़ाई करिए अब करोना की वज़े से हम सब घर में क्याद हो गए है मैं भी office में हूँ काम कर रहा हूं सुबच से notes बना रहा हूं गले साल के लिए एक test series हम create कर रहे है J-Mains के लिए और NEET के लिए आप भी पढ़िए इस time का best use करिए जब ठक जाओ थोड़ टीवी देख लो घर में ही जो आपके बच्चे होंगे दूसरे उनके साथ खेल लिजे मंब आपा के साथ बात करिए दादा दादी के साथ बात करिए बुज़ूर्गों की सेवा करिए बट at a distance और अगर कोई symptom दिखता है कोरोना का तो उसको तुरंट report करिए इस्थानी परसार्शन से हमारा परसार्शन इस टाइम बहुत active है उनसे बोलिए कि भाई इस तरह का patient हमारे घर में है वो उसको isolation में ले जाएंगे उसका इलाज शुरू हो जाएगा बहुत अच्छी service है और अगर पेपर लीक होता तो आप लोग इतना ना रोते और इतना pain ना होता हमें भी pain है हम भी रो रहे हैं कि बच्चों का exam खराब हो गया है अंत में CBSC वालों से मेरी प्रातना है कि जो इस तरह की numerous फिला रहे हैं उनके खिलाब आप कारवाई करिये प्लस बच्चों को pass कर देना CBSC वालो अरे CBSC वालो थोड़ी copy ढिली चेक कर वालो और bonus marks दे दो 10-10 number दे दो तो मेरे सारे प्यारे प्यारे बच्चे पास हो जाएंगे अरे CBSC वालो मेरे बच्चों को ध्यान रखना तो दोस्तों ये एक छोड़ी सी वीडियो आपको अफ़ासे बचाने के लिए हमेशा अनुराग्त याई Classies चैनल आपकी सिवा में उफस्तित रहेगा और जो भी लोग fake news खेलाएंगे उसके खिलाफ हम काम करेंगे जाच करने के बाद अगर ऐसा news होता तो मैं आपको बताऊंगा जदूर अभी तक इसी कोई cover नहीं है कि paper leak हुआ है और जो लोग इस तरह की वीडियो बना रहें उनसे मेरी प्रात्ना है कि इस तरह की वीडियो ना बनाए बच्चों को पढ़ाने वाली वीडियो बनाईए बच्चों को motivate करने वाली वीडियो बनाईए जैहिन, जै भारत, वंदे मातरम wish you all the best कि आप सबकी कोपी चेकिंग अच्छी हो और आप अच्छे नमबर से पास हो जाएं और तरक्की करें जैहिन, जै भारत